नमस्कार, आप देख रहे हैं City news और दिन भर की तमाम खबरों के साथ मैं प्रीति सागर। खबरों में बात करेंगे सबसे पहले आज की सुर्खियों की। सोनारी स्थित क्रिश्चियन बस्ती के एक मकान में शॉर्ट सर्किट से लगी आग, मची अफरा तफरी। एम जी एम अस्पताल का अनोखा कारनामा, पिता की जगह बना दिया बेटे का मृत्यु प्रमाण पत्र, युवक एक महीने से लगा रहा अस्पताल का चक्कर। और एम जी एम अस्पताल में मोबाइल चोरी करते पकड़ाए दो चोर, चोरों को किया गया पुलिस के हवाले। खबरें अब विस्तार से। jamshedpur के सोनारी थाना अंतर्गत क्रिश्चियन बस्ती के एक मकान में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई, जिसके बाद अफरा तफरी मच गई। jamshedpur के सोनारी थाना क्षेत्र के क्रिश्चियन बस्ती स्थित बेल्डी चर्च स्कूल की शिक्षिका जासमीन के घर पर आग लग गई। आग लगने के कारण आसपास के इलाके में हड़कंप मच गया। करीब दो घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। मकान मालकिन ने बताया कि शॉर्ट सर्किट से आग लगी है, किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। बताया जाता है कि घर में महिला थी, उसका बेटा ऊपर था और एक बुजुर्ग भी घर पर ही थे। अचानक से कहीं से आग की लपटें दिखाई दी। इसके बाद इस आग ने पूरे घर को काबू में लेना शुरू कर दिया। किसी तरह आग पर काबू पाया जा सका। फायर ब्रिगेड की तत्परता के कारण गैस सिलेंडर में आग नहीं लग पाई, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया।
तो घर में नहीं थे। बेटा अचानक से फ़ोन किया कि घर में आग लग गया, तो हम उतना सीरियसली नहीं लिए, हम बोले लगा होगा थोड़ा बहुत। लेकिन जब घर आके देखे तो काफ़ी हद तक आग बढ़ चुका था। लेकिन और बच्चे लोग सब बाहर निकल गए थे और जितने दादी भी थी अंदर उनको भी बाहर निकाल दिया गया था। यहाँ तो पता करना पड़ेगा कि आग कहाँ से और कैसे फैला।
नहीं चला उसका रीज़न क्या है। हम लोग तो ऊपर में थे, नीचे में कुछ आग लगा हुआ था। फिर हम नीचे आए तो देखे कि फायर थोड़ा ही था, लेकिन फिर बाद में स्प्रेड होता चला गया, कुछ पता नहीं चला।
कैसे लगा कुछ? घर में कौन कौन था?
घर में जो काम करने वाले वही लोग थे, वही बोले आकर के कि ऐसा सब।
और मम्मी भी घर में थी।
मम्मी भी थी, मम्मी नीचे में सोई हुई थी, बुजुर्ग है, तो उनको फिर उठा करके फिर बाहर।
कितने का नुकसान हुआ होगा अंदाज?
हाँ,
कैसा लग रहा नुकसान? काफ़ी नुकसान हुआ।
नुकसान तो काफ़ी हुआ है।
क्या नाम है आपका?
राकेश।
आप ही का घर था?
तो बता नहीं सकते कि शॉर्ट सर्किट हुआ है क्या। जब हम लोग को कॉल मिला है, हम लोग कंट्रोल रूम से वहाँ से आए हैं। आने के बाद देखे यहाँ काफ़ी हेवी टाइप पे फायर था, नीचे से ऊपर तक में जो है ना पूरा आग लगा हुआ और फ्लेम है, तो पूरा फ्लेम को काटे हैं।
खिड़की और गेट सब सारा चीज़ बंद था, सबको खोले हैं वेंटिलेशन के लिए। खुलने के बाद सारा क्लियर हुआ है। तो अभी आप देख रहे हैं अभी का ये पोजीशन जो है अस्सी परसेंट क्योर हो गया। उसमें किचन में जो स्मोक की वजह से ज़्यादा ये हुआ, दिक्कत हुआ है।
स्मोक ज़्यादा क्रिएट हुआ था, स्मोक के चलते हम लोग को काम करने में थोड़ा दिक्कत महसूस हुआ, तो बी ए सेट हम लोग यूज़ करके उसको कंट्रोल किए।
प्लस प्लस इसका जो सिलेंडर में जो है वहाँ पर किचन में जहाँ फायर था वहाँ सिलेंडर सारा रखा हुआ था, खुल करके हम लोग सब बाहर निकाले ताकि जो है ना ब्लास्ट नहीं करे। ब्लास्ट करने से बहुत ज़्यादा इफेक्टेड पड़ता है।
मेजर ब्लास्ट होने का चांसेस।
सिलेंडर फटने का घटना नहीं था ना?
नहीं नहीं सर, एकदम नहीं था।
पूरा नाम बता दीजिए अपना।
मेरा नाम मेहताब आलम है, टाटा स्टील फायर ब्रिगेड।
इधर एम जी एम अस्पताल का कारनामा, बनाना था पिता का मृत्यु प्रमाण पत्र, बना दिया बेटे का। खुद को जीवित साबित करने के लिए एक महीने से काट रहा है अस्पताल का चक्कर। jamshedpur के एम जी एम अस्पताल में एक अनोखा कारनामा सामने आया है, जहां पिता की जगह बेटे का मृत्यु प्रमाण पत्र बना दिया गया। इसे लेकर मानगो डिमना निवासी पिछले एक महीने से एम जी एम अस्पताल का चक्कर काट रहे हैं। थक हार कर उन्होंने एम जी एम के अधीक्षक को पत्र लिखा है। संदीप ने बताया कि उनके पिता गणेश तंतुबाई की सड़क दुर्घटना में सत्रह नवंबर को मौत हो गई थी, जिसके बाद उन्हें पोस्टमार्टम के लिए एम जी एम अस्पताल पहुंचाया गया।
मैं डिमना से हूँ। मेरा फादर का सत्रह नवंबर को एक रोड एक्सीडेंट हुआ था, उसमें मेरा पिताजी का मृत्यु हो गया। तो एम जी एम लाया गया, तो यहाँ से पोस्टमार्टम भी हो चुका है, पर यहाँ से जो पेपर बना है वो मेरा फादर का।
वहां कागजी प्रक्रिया में गणेश तंतुबाई मृतक के जगह उनके बेटे संदीप तंतुबाई का नाम लिखा गया। इनके नाम से ही डेथ सर्टिफिकेट तैयार कर अस्पताल प्रबंधन ने परिजनों को सौंप दिया। मृतक की उम्र बावन वर्ष थी, वहीं बेटे की तेईस वर्ष उम्र है। इसके लिए युवक एक महीने से अस्पताल का चक्कर काट रहा है और उसे न्याय नहीं मिल रहा है। थक हार कर वह विमल बैठा के साथ अस्पताल अधीक्षक को पत्र लिखा है।
मेरा नाम संदीप तंतोवाई है, मैं डिमना से हूँ। मेरा फादर का सत्रह नवंबर को एक रोड एक्सीडेंट हुआ था, उसमें मेरा पिताजी का मृत्यु हो गया। तो एम जी एम लाया गया, तो यहाँ से पोस्टमार्टम भी हो चुका है, पर यहाँ से जो पेपर बना है वो मेरा फादर का नाम के जगह मेरा नाम डाला दिया डाल दिया गया। सब पेपर में पोस्टर मतलब काम हो रहा है। तो जो गलती हुआ है एम जी एम का हॉस्पिटल से, उससे मुझे परेशानी हो रही है। मैं एक महीना से भाग रहा हूँ, मैं जीवित हूँ, मुझे मार दिया गया है।
लगातार ये भूल देखने को मिल रहा है। एम जी एम अस्पताल में एक जीवित लड़का आपके सामने खड़ा है जिसका नाम संदीप तंतुबाई है और यह एम जी एम के कागजात में इसको मृत्यु घोषित कर दिया गया है। ये बहुत बड़ा मामला है, ये सोचने का विषय है। सत्रह तारीख को इनके पिताजी का देहांत हुआ था एक रोड एक्सीडेंट में, उनका पोस्टमार्टम भी हो गया। पोस्टमार्टम होने के बाद भी अभी एम जी एम में एक महीने होने जा रहे हैं। ये लगातार ये बच्चा दौड़ रहा है, ये बार बार कहने को बोल रहा है कि मैं जिंदा हूँ, आप अपने कागजात में मुझे मृत्यु घोषित कर दिए हैं। मेरे पिताजी का देहांत हुआ था, और मुझे उनका पेपर चाहिए, अगर वो पेपर नहीं मिलता है तो मैं किसी प्रकार का काम नहीं कर पाऊंगा। ये लगातार फरियाद कर रहा है और अभी हम इनको अधीक्षक के पास हम लोग जा रहे हैं। इसको हम लोग लिखित शिकायत करेंगे कि ये इतना बड़ा मामला कैसे सामने आया और क्यों हुआ, एक जीवित आदमी को कैसे आपने मार दिया और आपने क्यों आधार कार्ड चेक नहीं किया, जबकि मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आधार कार्ड का उपयोग किया जाता है, सारा पेपर उसके नाम से बनाया जाता है। अभी तक इनका कोई पेपर नहीं आया है। ये लगातार दौड़ रहे हैं। आप साफ साफ इस कागजात में देख सकते हैं कि इनका नाम लिखा हुआ है संदीप तंतुबाई, इनका पिताजी का नाम गणेश तंतुबाई था। धन्यवाद। विमल बैठा।
उधर एम जी एम अस्पताल में चार्ज में लगे मोबाइल को दो चोर द्वारा चोरी करते महिला ने धर दबोचा, दोनों को पुलिस के हवाले किया गया। मामले के संबंध में उषा देवी ने बताया कि वह बारेडी की रहने वाली है। उसके पति संदीप कुमार मिश्रा पिछले पंद्रह दिनों से एम जी एम में भर्ती है। उषा देवी ने अपना मोबाइल चार्ज में लगाया था, तभी दोनों लड़के वहां आना जाना कर रहे थे। फिर इशारे में बात की और मोबाइल को चार्जर से खोलने लगे, तभी उषा देवी ने उन्हें पकड़ लिया। बाद में दोनों लड़कों को पुलिस के हवाले कर दिया गया।
चार्ज में लगाए थे तो ये दोनों जो है ना वार्ड में घूम रहा था और उधर वाला जो है ना इसका ना हाथ में ऐसे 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 इशारा दे रहा था, ऐसे आंख उधर दिखा रहा था कि मोबाइल वहाँ चार्ज में लगा हुआ है, खोलो खोलो। हम हम इसको दोनों को हम देख रहे हैं कि ये लोग आखिर करता क्या है।
सामने देख के बोलिए। हाँ,
मेरा मोबाइल में चार्ज में लगा हुआ था, चार्जर जैसे ऐसे खोल रहा था बस इसका हम कॉलर पकड़ लिए कि मेरा तो मोबाइल का ही खोल रहा है, तो मोबाइल चोर।
मोबाइल खोल के भागने कर
हाँ हाँ हाँ, बस हम इसको पकड़ लिए।
कहाँ पर ये कहाँ पर थे आप लोग?
हाँ, सबसे ऊपर वाला वार्ड है मेडिकल वार्ड।
मेडिकल वार्ड में से, तो बिल्डिंग से निकाल के भाग रहा था, तभी पकड़े आप लोग, तभी पकड़े आप लोग।
हाँ हाँ हाँ, बिल्डिंग में। हाँ, खोल रहा था। हाँ।
ये दोनों साथ में घुसा था,
हाँ, दोनों साथ में था, दोनों ब्राउन साइज लिया हुआ है, नशा में है,
मोबाइल बरामद हो गया।
मोबाइल बरामद है।
कहाँ का है लोग बताया?
ये लोग बता रहा है, ऐसे तो एड्रेस बता रहा है आज़ाद बस्ती दो नंबर का, लेकिन आधार कार्ड में ऐसा कुछ नहीं है उसका।
तो फिर क्या आप लोग किए?
हम लोग साक्षी थाना को इन्फॉर्म किए और साक्षी थाना को साक्षी थाना आई, उनको सुपुर्द कर दिया गया है। अब आगे की कार्रवाई साक्षी थाना करेगी।
थाना थाना ले गई पुलिस।
जी।
वहीं सांसद विद्युत वरण महतो ने आज केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मुलाकात की और रेलवे संबंधी विभिन्न मांगों को उनके समक्ष रखकर उनका निराकरण करने के लिए आग्रह किया। सांसद महतो ने सर्वप्रथम टाटा बक्सर रेल सेवा की लंबित मांग को पूरा करने के संबंध में कहा। इस पर रेल मंत्री ने कहा कि उनकी यह मांग हर हाल में पूरी होगी और निकट भविष्य में इसकी घोषणा कर दी जाएगी। रेल मंत्री ने यह भी कहा कि इस संबंध में सारी प्रक्रियाओं को पूरा करने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश दिए जा चुके हैं। सांसद महतो ने इसका अतिरिक्त टाटा एर्नाकुलम ट्रेन की समय सारणी में सुधार करने के लिए कहा एवं इसकी फेयर बढ़ाने की भी मांग की। इसके अतिरिक्त सांसद ने टाटा एस एम वी टी train का भी फेरा बढ़ाने का आग्रह किया, जिस पर रेल मंत्री ने सकारात्मक आश्वासन दिया। सांसद महतो ने टाटा से जयनगर तक सीधी रेल सेवा एवं टाटा से जयपुर तक सीधी रेल सेवा चालू करने की मांग को पुनः दोहराया।
इसके अतिरिक्त सांसद महतो ने उत्कल एक्सप्रेस का राखा माइंस में ठहराव एवं गीतांजलि एक्सप्रेस का घाटशिला स्टेशन में ठहराव करने की मांग की। इसके अतिरिक्त कोविड पूर्व की भांति संतरागाछी अजमेर शरीफ ट्रेन सेवा एवं शालीमार गोरखपुर ट्रेन सेवा का घाटशिला में ठहराव करने, इस्पात एक्सप्रेस, शालीमार कुर्ला एक्सप्रेस एवं टाटा खड़गपुर मेमू का गालोडी स्टेशन पर ठहराव करने एवं हटिया हावड़ा इंटरसिटी एक्सप्रेस का चाकुलिया एक्सप्रेस पर ठहराव करने की मांग की। इन सभी मांगों पर समुचित विचार करने का आश्वासन रेल मंत्री ने दिया। और जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान चाकुलिया पूर्वी Singhbhum B P M plus two Burma Mines के डॉक्टर अंजू के मार्गदर्शन में शिक्षा एवं प्रशिक्षण स्थान चाकुलिया डाइट में आयोजित विज्ञान प्रदर्शनी में श्रेणी नौवीं के ऋषिका कुमारी एवं फरीन खातून ने gas leakage and smoke detector model बनाया, जिसके मदद से हम एल पी जी गैस यदि लीक होगा तो उसे डिटेक्ट कर बजर बजेगा, जिसमें हम सावधान हो जाएंगे। स्मोक भी डिटेक्ट करेगा। स्मोकिंग से बहुत लोगों की मृत्यु हो जाती है। जो व्यक्ति स्मोकिंग करता है वो सिर्फ बीस प्रतिशत ही स्मोक के अंदर लेता है और अस्सी प्रतिशत स्मोक बाहर छोड़ता है, जो आम लोगों के सांसों के द्वारा फेफड़ों तक पहुंच जाता है और लंग्स कैंसर का कारण बनती है। इसके साथ ही कक्षा ग्यारहवीं में विज्ञान के छात्र अनीश कुमार, आशुतोष कुमार एवं सनी कुमार ने मिलकर ट्रेन एक्सीडेंट अलर्ट सिस्टम का मॉडल बनाया, जिसमें इन्हें भी प्रथम स्थान प्राप्त हुआ। विद्यालय के प्रांगण में प्रधानाध्यापिका रंजिता गांधी के द्वारा छात्र छात्राओं का जोरदार स्वागत किया गया एवं उन्हें बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई। मौके पर उपस्थित प्रधानाध्यापिका रंजिता गांधी, रविंद्र कुमार, निरंजन कुमार, जितेंद्र आलम, सुदीप्ति, अनीता, सबीना, अर्चना, करणदीप सिंह उपस्थित थे।
नमस्कार, मैं Anju Kumari, B P plus two high school की विज्ञान शिक्षिका। हम लोगों ने विज्ञान प्रदर्शनी में डायट चाकुलिया में प्रदर्श प्रदर्शित करने के लिए ले गए थे। इसमें कक्षा नौवीं एवं कक्षा ग्यारहवीं के छात्र ने दो मॉडल को प्रदर्शित किया था। दोनों ही मॉडल हमारे स्कूल के वहाँ प्रथम स्थान प्राप्त किए। पहले मॉडल में कक्षा नौ नौवीं से ऋषिका कुमारी एवं फरहीन खातून ने प्रदर्शन में लगाया था, जिसमें उन्होंने गैस लीकेज एवं स्मोक डिटेक्टर बनाया था का मॉडल बनाया था, जिसमें वो जो अगर एल पी जी गैस घरों में लीक हो रहा है तो उसे डिटेक्ट करके बजल बजेगा, जिससे हम सावधान हो जाएंगे और गैस को बंद करेंगे या फिर गैस एजेंसी को कॉल करके उसे ठीक करवाएंगे। इससे घर में आग लगने की संभावना जो है वो कम होगी और जान माल की हानि से बच सकेंगे।
इधर jamshedpur के N M L Kerala public school में प्री प्राइमरी नाइट का आयोजन बड़े हर्षोल्लास के साथ किया गया।
इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि संस्कार शाला की प्रधानाध्यापिका एकता अग्रवाल, विद्यालय के निदेशक डॉक्टर श्रीकांत नायर, शैक्षिक निदेशिका डॉक्टर रचना नायर, सह निदेशिका श्रीमती शांता वैद्यनाथन, प्रधान अध्यापिका श्रीमती गुरमीत कौर, उप प्रधानाध्यापिका रजनी शर्मा की उपस्थिति में दीप प्रज्वलन के साथ किया गया। कार्यक्रम में नन्हे मुन्ने कलाकारों के द्वारा भारत के प्रसिद्ध राज्य केरल की सांस्कृतिक झलक प्रस्तुत की गई। बाल कलाकारों द्वारा नाटक नृत्य प्रस्तुति ने सभी का मन मोह लिया, जिसका अभिभावक गणों ने भरपूर आनंद लिया। अंत में मुख्य अतिथि ने बाल कलाकारों के प्रस्तुति की भूरी भूरी प्रशंसा की और सभी शिक्षिकाओं के मेहनत को खूब सराहा। कार्यक्रम का समापन उप प्रधान अध्यापिका के धन्यवाद ज्ञापन द्वारा किया गया।
आज हमारे विद्यालय में प्री प्राइमरी नाइट केरला आगोशम का आयोजन हुआ था। इसमें एल के जी और यू के जी के बच्चों ने पार्टिसिपेट किया एंड जितने भी बच्चे थे हंड्रेड परसेंट पार्टिसिपेशन था। इसमें हर एक बच्चे ने पार्टिसिपेट किया है and it was a beautiful and an awesome show put up by the little tiny tots of our school.
वक्त तो चला है अब एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद खबरें और भी है, तब तक के लिए देखते रहिए City news.
हम लोग एक प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं। हमारा नाम, कंपनी का नाम कैलॉन डेवलपर्स है। ये कैलॉन जो नाम है ये ग्रीक गॉड ऑफ ब्यूटी का नाम है, तो उनका चेहरा भी है हमारे लोगों में। और जो ये प्रोजेक्ट आ रहा है सत्या कैलॉन टावर के नाम पे, हमारा जो भी प्रोजेक्ट्स आता है सबको ग्रीक वे से हम लोगों ने इंस्पायर करने के लिए इसका नाम रखा था कैलॉन। तो इसमें जो आप देख रहे हो हट और पिलर का डिज़ाइन, ये एक्चुअली ग्रीस में बहुत पाया जाता है ऐसा डिज़ाइन, तो उस वे से हम लोग इसमें लाना चाह रहे हैं। jamshedpur में पहला बार पहली बार ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट आएगा। आ, ये एक मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग है, बेसमेंट ग्राउंड प्लस फाइव बनेगा। इसमें जिम, प्ले एरिया और स्विमिंग पूल है। तो स्विमिंग पूल भी थोड़ा यूनिक वे से है, हम लोग इन्फिनिटी पूल ला रहे हैं जो कि jamshedpur में पहली बार कोई ला रहा है। इन्फिनिटी पूल का कॉन्सेप्ट अगर कोई गूगल करे तो बहुत अच्छा, उसको देखने में बहुत अच्छा लगता है। ये आ, ये सब चीज़ें इसमें हम लोग कर रहे हैं। बाकी जो लुक है बाहर से वो भी यूनिक है। इसको बेसिकली हम लोग लैंडमार्क बनाना चाहते हैं पूरे सोनारी में। तो अभी बुकिंग्स ओपन है, जो भी चाहें वो इसको ले सकते हैं।
की चलती है, न चाहते हुए भी नजर चले जो आगे, और सांसों की आर पी एम तेज जो भागे, की चलती है।
The new Glamour, simply magnetic.
Golchha sari centre. Golchha sari centre, a exclusive showroom of saris, lehenga and suit, जहां है साड़ियों का विशाल भंडार। सभी प्रकार की साड़ियां, वे भी होलसेल रेट में। गोलछा साड़ी सेंटर, जहां है एक से बढ़कर एक डिजाइनों के बनारसी, तांत, सिल्क, फैंसी साड़ी, लहंगा साड़ी। शादी की साड़ी खरीदनी हो तो गोलछा साड़ी सेंटर में अवश्य आएं। गोलछा साड़ी सेंटर सिर्फ साड़ी ही नहीं, लहंगा की भी है विशाल रेंज। लहंगा पहनकर दुल्हन लगेंगी और भी खूबसूरत। इसके साथ साथ अनस्टिच सूट, सूट की है कई नई रेंज और वैरायटी भी। दूल्हे के परिवार के लिए शर्ट पैंट के गिफ्ट पैक भी उपलब्ध है। बेडशीट, कर्टेन सभी नामी ब्रांड के मिलते हैं गोलछा साड़ी सेंटर में। हम बनाते हैं आपको खास। हमारा पता गोलछा साड़ी सेंटर, नगर पालिका बाजार, जुगसलाई, jamshedpur.
ब्रेक के बाद मैं प्रीति सागर एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूं। जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में जिला यातायात एवं सड़क सुरक्षा समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक में सभी संबंधित विभागीय पदाधिकारी वर्चुअल माध्यम से जुड़े। बैठक में गत माह में हुई सड़क दुर्घटनाओं की विस्तृत समीक्षा, सघन वाहन जांच, हिट एंड रन के मामले में मुआवजा भुगतान, युवाओं के बीच और विद्यालयों में सड़क सुरक्षा संबंधी जागरूकता कार्यक्रम, ब्लैक स्पॉट्स पर दिए गए सुधारात्मक कार्य आदि की समीक्षा की गई। सड़क दुर्घटनाओं की समीक्षा में ये बात सामने आई कि निजी अस्पताल सड़क दुर्घटना के घायलों को कानूनी प्रक्रिया के चलते जल्दी भर्ती नहीं लेते। जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त ने आश्वस्त किया कि गोल्डन आवर में किसी घायल को निजी अस्पताल में भर्ती लेते हैं तो अस्पताल प्रबंधन को किसी भी प्रकार से कानूनी प्रक्रिया में नहीं लाया जाएगा। मानव हित में वे सामने आकर मदद करें ताकि घायलों को गोल्डन आवर में उचित इलाज मुहैया कराते हुए जनहानि को रोका जा सके। उन्होंने सभी निजी अस्पताल प्रबंधक से इस संबंध में बैठक कर रखने का निर्देश सिविल सर्जन को दिया, जिसमें गुड स्मारिटन एवं गोल्डन आवर के बारे में विस्तृत जानकारी दी गई। गत नवंबर माह में जिले के अड़तीस सड़क दुर्घटनाएं हुई, जिनमें इकतीस लोगों की मृत्यु हो गई, वहीं इक्कीस लोग घायल हुए। सड़क दुर्घटनाओं में वृद्धि पर जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त ने चिंता जताते हुए कहा कि त्योहार के समय में युवाओं पर विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। युवाओं के बीच यह संदेश जाए कि आपका जान कीमती है, ओवर स्पीडिंग जानलेवा होता है। विशेषकर सभी अभिभावकों को विशेष ध्यान देना होगा कि उनके नाबालिग के हाथ में वाहन नहीं हो। निजी स्कूल प्रबंधन भी ध्यान रखेंगे कि कोई नाबालिग दो पहिया या चार पहिया लेकर स्कूल नहीं आए। जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त ने डी टी ओ एवं डी एस पी ट्रैफिक को rash driving, drink and drive को लेकर सघन जांच अभियान चलाने का निर्देश दिया। उन्होंने निर्देशित किया कि ड्रिंक एंड ड्राइव के आरोपियों पर तत्काल एफ I R करें। सड़क पर सुरक्षित चलना और दूसरों को भी सुरक्षित रखना, यातायात नियमों का पालन करना हर नागरिक की जिम्मेदारी है। इसे गंभीरता से लेते हुए आम नागरिक जिला प्रशासन को सहयोग करे।
साकची स्थित बंगाल क्लब में इनर व्हील क्लब के द्वारा वार्षिक मेले का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के संबंध में इनर व्हील क्लब की सचिव आनंदिता बेरा ने बताया कि हर वर्ष के भांति इस वर्ष भी मेले का आयोजन किया गया है। मेले में शहर के विभिन्न स्थानों से महिलाएं अपने द्वारा बनाए गए सामानों के स्टॉल लगाई हैं। जो महिलाएं घर से अपना व्यवसाय करती है, उनको प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से मेले का आयोजन किया गया है। यह मेला उन्नीस दिसंबर से इक्कीस दिसंबर तक रहेगा।
Inner Wheel Club of Jamshedpur West की तरफ से यहाँ पर एक एग्जीबिशन कम सेल लगाया गया है। ये बंगाल क्लब का बैंक्वेट हॉल है। यहाँ पर हम लोग प्रतिवर्ष ऐसा सेल लगाते हैं, इसको हम लोग हाट बोलते हैं, Inner Wheel Club of Jamshedpur West का हाट। और इसमें जो है आर्टिसंस आए हुए हैं, mainly ladies all over the India, सब जगह से आए हैं। हमारे तरह तरह का सामान है, साड़ीज़ हैं, ज्वेलरीज हैं, शॉल्स हैं, स्वेटर्स हैं, तरह तरह का सामान लेके।
कितनी दिन चलेगा ये एग्जीबिशन?
और ये तीन दिन चलेगा, उन्नीस, बीस और इक्कीस। तो उसका इनॉग्रेशन आज हुआ हमारे D S O Alokananda Bakshi के द्वारा। और यहाँ पर अभी तो सब लोग आ रहे हैं।
आपका पूरा नाम?
मेरा नाम अमिता सिन्हा, पास्ट प्रेसिडेंट।
और वहीं Azad Nagar cross road number चौदह में अंजुमन इस्लामिया और आज़ाद समाज पार्टी के द्वारा निःशुल्क नेत्र जांच शिविर का आयोजन किया गया। आयोजन के संबंध में शाहिद रजा ने बताया कि Jawahar Nagar cross road number चौदह में अंजुमन इस्लामिया और आज़ाद समाज पार्टी के द्वारा फ्री आई चेकअप कैंप का आयोजन किया गया। कैंप में कई लोगों ने अपने आंखों की जांच कराई। जिनको मोतियाबिंद की शिकायत है उन्हें चिन्हित कर उनका जल्द ही निःशुल्क ऑपरेशन कराया जाएगा।
है ये रोड नंबर चौदह में आयशा पेट्रोल पंप के पीछे मकतब अल तकवा है। ये हम लोगों का मदरसा है, हम लोग मदरसा भी चलाते हैं यहाँ पे। और यहाँ के जो लोग हैं आसपास के लोग, तो वो लोग आ सकते हैं। यहाँ पे तीस सीट खाली है। और ये जो फ्री आई चेकअप है, इसके अलावा और भी चेकअप वगैरह होते रहेगा यहाँ पे। फ्री आई चेकअप है, फिर शुगर टेस्ट है, ये सब होता रहेगा।
एक फ्री आई चेकअप कैंप लगाया गया है, जिसमें अभी तक साठ पैंसठ लोग अपना आँख का जांच कराए हैं। पंद्रह सोलह लोगों का मोतियाबिंद का प्रॉब्लम पाया गया है। जिन लोगों का मोतियाबिंद का प्रॉब्लम पाया गया है उन लोगों को जल्द ही अंजुमन इस्लामिया कपाली और आज़ाद समाज पार्टी की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट मोतियाबिंद का ऑपरेशन करा दिया जाएगा।
पंचायत भवन चौका में विभिन्न ग्राम सभा के वन अधिकार समितियों एवं सामाजिक कार्यकर्ताओं की एक बैठक हुई, जिसमें वन अधिकार कानून को तत्परता पूर्वक से लागू न करने पर अफसोस व्यक्त किया गया। इस संबंध में बोलते हुए वनाधिकार कार्यकर्ता बृहस्पति सिंह सरकार ने कहा कि चांडिल प्रखंड में छब्बीस गांव के लोगों ने सामूहिक वन अधिकार का दावा किया है, लेकिन केवल चार गांव का ही दावा मंजूर किया गया है।
इसी तरह से नीमदी में उनतीस गांव ने दावा किया है कि सिर्फ नौ को अधिकार मिला है। बैठक में वरिष्ठ कार्यकर्ता डोमन वास्के ने बताया कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इस कानून को लागू करने के लिए निजी तौर पर दिलचस्पी ले रहे हैं और प्रशासनिक अधिकारियों को समुचित निर्देश भी दिया गया है, लेकिन ये पदाधिकारी अपने दायित्व से भाग रहे हैं। विभिन्न गांवों के प्रतिनिधियों ने सर्वसम्मति से तय किया कि इस संबंध में अनुमंडल पदाधिकारी चांडिल से मिलकर कानून को लागू करने का अनुरोध किया जाएगा तथा उन्हें एक महीने का समय दिया जाएगा। वे एक महीने के अंदर या तो त्रुटि सुधार के लिए आवेदन को ग्राम सभा में भेजे या सामूहिक अधिकार सुनिश्चित करें। अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर विभिन्न गांवों की ओर से चांडिल अनुमंडल के समक्ष वन अधिकार जवाबदेही समावेश आयोजित किया जाएगा। बैठक में गाजूराम माझी, भद्रू सिंह मुंडा, अनिल चंद्र माझी, गणेश माझी, धनीराम माझी, भोनूलाल हासदा, सिमोल बेसरा, प्रेमचंद किस्कू, नंदलाल माझी, कालीपदो माझी, रामदास माझी तथा विस्थापित मुक्ति वाहिनी के श्यामल मार्डी, नारायण गोप, किरणवीर, अरविंद अंजुम आदि शामिल थे। धन्यवाद ज्ञापन सोहराय हांसदा ने किया। चलते चलते एक बार फिर से नजर डालेंगे अब तक की सुर्खियों पर। सोनारी स्थित क्रिश्चियन बस्ती के एक मकान में शॉर्ट सर्किट से लगी आग, मची अफरा तफरी। एम जी एम अस्पताल का अनोखा कारनामा, पिता की जगह बना दिया बेटे का मृत्यु प्रमाण पत्र, युवक एक महीने से लगा रहा अस्पताल का चक्कर। और एम जी एम अस्पताल में मोबाइल चोरी करते पकड़ाए दो चोर, चोरों को किया गया पुलिस के हवाले। और अभी के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए City news की पूरी टीम को इजाजत। नमस्कार।